कृष्ण premdhara ट्रस्ट प्रस्तुत करते हैं कार्यक्रम समर्पण।
कार्यक्रम समर्पण में आपके साथ हूं मैं premdhara. नमस्कार, कैसे हैं आप? आप सुन रहे हैं श्रीमद् भागवतम के पंचम स्कंध के पंचम अध्याय में वर्णित भगवान ऋषभदेव के बड़े ही सुंदर उपदेश। देखिए, ऋषभदेव कोई आम पिता नहीं है जो अपने पुत्रों को उपदेश दे रहे हैं, वो साक्षात भगवान हैं। और भगवान न केवल अपने भक्तों का हित चाहते हैं, भगवान समस्त जीवात्माओं का हित चाहते हैं, है ना। यही तो भगवान की भगवत्ता है, यही तो भगवान की करुणा है जीवों के प्रति। तो हम सुनते चले आए हैं कि भगवान ऋषभदेव अपने पुत्रों के माध्यम से हमें ये बता रहे हैं कि भाई जीवन का जो लक्ष्य है वो ये है कि भगवान से प्रेम करके और ये जो चौरासी लाख योनियों का जो एकदम भयंकर दुष्चक्र है, ये जो संसार में आवागमन होता है, आना और जाना, बार-बार गर्भवास का दुख झेलना और यहाँ आकर भी अनेक प्रकार के दुख झेलना, इन सबको समाप्त कर दिया जाए हमेशा के लिए और परम आनंद को प्राप्त किया जाए, जिसका मतलब है परम भगवत आनंद को प्राप्त किया जाए। हम्म? और जीव जब अनेक योनियों में घूमते घूमते मनुष्य योनि में आता है, उसे मनुष्य का तन मिलता है, तो ये उसके लिए बहुत जरूरी होता है कि वो प्रश्न पूछना सीखे, सही प्रश्न पूछे कि मैं कौन हूं और ना चाहते हुए भी मुझे दुख क्यों झेलने पड़ते हैं, मैं कौन हूं, मेरा शाश्वत संबंध किससे है, ये जो मेरे आसपास हैं ये कौन है। तो प्रश्न पूछे। लेकिन जीव जब प्रश्न नहीं पूछता अपने बारे में, भगवान के बारे में, और जब वो सिर्फ और सिर्फ शरीर को मैं मान करके और उसके सुख के लिए ही लगा रहता है दिन रात, तो वो भयंकर भयंकर दुष्चक्र में गिर जाता है। ये भयंकर गड्ढा होता है, अंधकूप जिसे कहते हैं, निकल नहीं पाता है वो उसमें से चाहते हुए भी, है ना। देखिए, हमारे ऋषभदेव जी कह रहे हैं, हंसे गुरौ मयि भक्त्यानुवृत्तया वितृष्णया द्वंद्व तितिक्षया च सर्वत्र जंतुर्व्यसनावगत्या जिज्ञासया तपसेहा निवृत्तया मत कर्म भीर्म कथया च नित्यम मद्देव संगाद गुण कीर्तनान में निर्वैर साम्योपशमेन पुत्रा जिहासया देह गेहात्म बुद्धे। तो हम ये देखते हैं कि महाराज ऋषभदेव जो कह रहे हैं कि देखो, तुमको किसी महत व्यक्ति की, यानी कि सिद्ध व्यक्ति की, यानी कि परमहंस की शरण ग्रहण करना चाहिए। इससे क्या होगा? इससे तुम्हारी जो भगवत विमुखता है, भगवान के प्रति जो तुम्हारी विमुखता है, वो समाप्त होगी। तब तुम मुझ पुरुषोत्तम भगवान पर पूर्ण श्रद्धा और विश्वास करना सीख जाओगे। तो देखिए, यहाँ पर उपाय बताया गया कि भगवान के परम भक्त की शरणागति लेनी होगी, है ना? क्योंकि याद रखिए, जब तक मन पाप वासनाओं से या हर्ष या शोक से घिरा रहता है, हुम, तब तक ये जो असाधु मन है ये भगवान से विमुख रहता है, और तब तक उसे भगवान की लीला कथाएं जो कि वस्तुतः बहुत ही मधुर हैं, वो सुनने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगती, उसे उनमें रस नहीं आता। फिर भगवान का तत्व या स्वरूप जो कि वैसे ही बहुत मुश्किल है समझना, उसमें भला साधारण जीव का मन कैसे लग सकता है? नहीं लग सकता है। यानी कि जब तक मन पाप से, माया से ढका हुआ है, तब तक ना तो जीव को शास्त्र वचन सत्य दिखते हैं, उसे लगता है सब बेकार है, ना ही उसे सदगुरुदेव में श्रद्धा ही उत्पन्न होती है। और जब ये सब नहीं हो सकता तो फिर परम पुरुषार्थ जो प्रेम है, जिसके लिए ये मनुष्य जन्म मिला है, सोचिए भला फिर वो प्रेम कैसे मिलेगा। तो इसलिए अगर कोई व्यक्ति कहता है हाँ मुझे भगवान पर बहुत भरोसा है, हाँ मैं भगवान में विश्वास करता हूँ, तो फिर उसे शास्त्र में भी विश्वास होना चाहिए, है ना? क्योंकि जो हमारे शास्त्र हैं वो जो भी उपदेश देते हैं उनका मुख्य तात्पर्य यही है कि वो परमानंद स्वरूप श्री भगवान का परिचय देना चाहते हैं, है ना? परंतु मात्र परिचय देने से जीव कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। उसे पता चल गया भगवान कौन है, क्या करते हैं, तो इससे क्या होगा? तो इसीलिए भगवान को कैसे प्राप्त किया जा सकता है, उस साधन को भी हमारे शास्त्र बताते हैं। जैसे कि मान लीजिए कोई व्यक्ति कहे कि आपके पिता का बहुत सारा पैसा मौजूद है। अब इतना कहने मात्र से बच्चे को जिसका कि पिता मर चुका है उसे धन की प्राप्ति नहीं हो सकती। वो धन कहाँ रखा है, कहाँ छिपा है, कैसे प्राप्त किया जा सकता है, ये सब बातें भी उसी व्यक्ति को बतानी होंगी जिसने ये बताया कि धन है आपके पिता का आपके लिए, तभी उस धन की प्राप्ति हो सकती है। और फिर दूसरी बात ये कि उस व्यक्ति की बात को सुनकर पुत्र में भी उस धन की प्राप्ति के लिए जबरदस्त लालच जन्मे, लालसा जन्मे, है ना। ये भी उसे समझने की जरूरत है कि अगर मैं ये धन प्राप्त कर लूंगा तो मेरी सारी सांसारिक समस्याएं हल हो जाएंगी। इसी प्रकार से परम करुणामय शास्त्र जहां परमानंद स्वरूप भगवान के बारे में बताते हैं, उनका परिचय देते हैं, साथ में वो ये भी बताते हैं कि उनकी प्राप्ति का साधन क्या है, और फिर ये भी बताते हैं कि भाई आखिर उन्हें प्राप्त करना क्यों चाहिए, है ना। तो यहाँ पर जो मुख्य साधन है वो क्या है कि भगवान के प्रति हमारी सन्मुखता बढ़े, यही अभिधेय है, है ना। और अगर ये साधन नहीं होगा तो इसके बिना भगवत विमुखता दूर नहीं होगी, और अगर भगवत विमुखता दूर नहीं होगी तो बार-बार शरीर धारण करने पड़ेंगे, बार-बार संसार में आना पड़ेगा, बार-बार माया के आवरण से उत्पन्न होने वाले सांसारिक दुखों को झेलना पड़ेगा, इसका नाश नहीं होगा। तो प्रयोजन क्या है? प्रयोजन है भगवत अनुभव, यानी भीतर बाहर सर्वत्र श्री भगवान को देखना ही भगवत अनुभव है। नेत्र बंद करने पर हृदय में परमानंदमय श्री भगवान की रूप माधुरी के दर्शन हो और खोलने पर सब में स्थावर जंगम सब में श्री भगवान की स्फूर्ति हो, यही भगवत अनुभव है। और जब ये अवस्था किसी में आ जाती है तो याद रखिए अपने आप ही सारे दुखों की निवृत्ति हो जाती है। तो भगवत सन्मुखता यानी कि ये जो साधन है भगवत सन्मुखता, और प्रयोजन यानी कि भगवत अनुभव, ये दोनों नित्य सिद्ध हैं। क्यों? क्योंकि भक्ति और भगवत अनुभूति ये भी नित्य सिद्ध हैं। यानी कि पिता का धन जैसे पहले ही घर में दबा हुआ था, मात्र कोई व्यक्ति आया और उसने हमें बता दिया, हम्म, और पुत्र को उस धन की प्राप्ति हो गई। इसी प्रकार से ये जो साधन है और भगवत अनुभव, ये दोनों ही नित्य विद्यमान है। शास्त्र केवल इनका बारंबार उपदेश देते हैं। क्यों देते हैं? इसलिए देते हैं कि ये जो हमारी स्थिति है ना कि हम देह को सब कुछ मान बैठे हैं और देह से जुड़े हुए रिश्ते में हमारी पूरी मोह माया ममता है, इस देह अभिनिवेश के कारण परमानंद श्री भगवान को जीव भूल जाता है। शास्त्र बारंबार उपदेश करके इसी भूल को मिटाना चाहते हैं। हम्म? तो शास्त्र में जो संबंध रूप बातें कही गई हैं कि देखो भगवान से हमारा एक संबंध है, हम्म?
उसको बार बार याद दिलाया गया है ताकि जीव उसको जाने और जो उसकी शिथिलता है वो समाप्त हो जाए, उसके अंदर लालसा प्रकट हो कि हाँ मैं भगवान को प्राप्त करना चाहता हूं। भगवान को प्राप्त किए बगैर सब बेकार है। तो इस प्रकार जो हमारे ये शास्त्र हैं ये क्या है? ये है भवरोग के चिकित्सक। हम्म? भवरोग के चिकित्सक। शास्त्र क्या करते हैं? शास्त्र बताते हैं भाई तुम अनादि रूप से भगवत अनुभव रूपी ज्ञान के संसर्ग अभाव से युक्त हो, यानी कि तुम्हें अभी भी भगवत अनुभव रूपी ज्ञान नहीं हुआ है, है ना। तुम्हारी इसीलिए भगवत विमुखता है और इसीलिए तुम बारंबार संसार दुख का भोग करते हो। ये बताते हैं, हर तरीके से बताते हैं। देखिए ऋषभदेव जी बता रहे हैं और ये बता करके रोग का निदान करते हैं, फिर रोग की चिकित्सा करते हैं, यानी भगवत सन्मुखता और उसकी प्राप्ति का भी उपदेश प्रदान करते हैं। तो हमारे भवरोग के डॉक्टर हैं ये शास्त्र, और भवरोग का कारण क्या है? भगवत बहिर्मुखता, और उसका एकमात्र इलाज है भगवत सन्मुखता, है ना। तो इसीलिए ये जो हमारे शास्त्र हैं वो एकदम सटीक बात कहते हैं। हम इतने वर्षों से श्रीमद् भागवतम के विभिन्न उपदेशों को आप तक लेकर आए हैं। महाराज निमि से जो नवयोगेश्वरों ने इतनी सारी बातें कही वो भी हमने आपको बताया। देखिए एक बार उन्होंने ये कहा था कि भयम द्वितीयाभिनिवेशतः स्यादि शादपेतस्य विपरेयो स्मृतिः तन माया तो बुध आब जेतम भक्तयेक येषम गुरुदेवतात्मा। हम्म? उन्होंने कहा था कि देखो भाई, ये जो भगवत बहिर्मुख व्यक्ति है ना, उनको माया द्वारा ही अनात्म वस्तु, यानी कि वो जो आत्मा से जुड़ा नहीं है, वो जो सच्चिदानंदमय नहीं है, यानी कि स्थूल शरीर, इसमें आत्म बुद्धि रूपी भ्रम हो जाता है। लगता है ये मैं हूं, ये भ्रम है। जब हम शरीर को मैं समझ लेते हैं, याद रखिए ये भ्रम है। और इस देह आदि अनात्म वस्तु में चूंकि अभिनिवेश हो जाता है, तन्मय हो जाते हैं हम, इसीलिए बड़े ही डर उत्पन्न हो जाते हैं। क्या डर आ जाता है? अरे अब ये शरीर बूढ़ा होगा, बड़े सारे रोग इसमें आ गए, अब ये शरीर मर जाएगा। शरीर मर गया तो क्या? शरीर के मरने से आत्मा तो नहीं मरती, हम तो नहीं मरते, हम तो अगले सफर पर चले जाते हैं, अगला शरीर मिल जाता है कर्म के अनुसार। तो इसीलिए बताया गया कि इसीलिए जो है अपने श्री गुरु को ही परम प्रियतम आराध्य देव मानकर अनन्य भक्ति के द्वारा उन श्री भगवान का भजन करना चाहिए। हम्म। तो सीधी सी बात यह है कि ये जो द्वितीय अभिनिवेश के बारे में बात कही गई, उसका मतलब ये है कि अनात्म वस्तु में जब अभिनिवेश हो जाता है, यानी शरीर ही सब कुछ लगने लगता है कि शरीर ही मैं हूं, तो भय उत्पन्न होता है और आत्मस्वरूप की स्फूर्ति हो ही नहीं रही है हमें, क्योंकि हम भगवत विमुख हैं। तो इसलिए सब जगह ये जो जगत है ना, ये प्रपंचमय जगत है, हुँ? लेकिन यहाँ हमें द्वैत महसूस होने लगता है कि ये अच्छा है, ये बुरा है, ये ऊंचा है, ये नीचा है, मैं ठीक हूं, वो गलत है, ये सब द्वैत कहलाता है, डुअलिटीज। वस्तुतः सब कुछ ही बेकार है। क्यों? क्योंकि इनमें जो कुछ है वो अनात्म वस्तु है जिसमें हम अपने आप को लगा रहे हैं। हम्म और आत्म वस्तु है आत्मा, और उसका रिश्ता है परमात्मा से। बस यही बात नहीं समझते हैं और इसीलिए रोते रहते हैं और अनेक प्रकार के भय और शोक हमको सताते हैं। जैसे कि मान लीजिए कहीं कोई रस्सी है, रस्सी पड़ी है और हमने कभी रस्सी देखी ही नहीं जीवन में, ठीक। अब रस्सी देखी नहीं कभी और रस्सी को देख करके अचानक सांप की भ्रांति होती है, फिर डर लगने लगता है। लेकिन अगर कोई आए व्यक्ति जिसने रस्सी भी देखी हो, सांप भी देखा हो और बताए कि भाई ये तो रस्सी है, ये काटती नहीं है, हैं, और इसमें सांप के गुण नहीं है, देखो ये रस्सी है, ध्यान से देखो, देखो छू के देखो, छू के, हम्म अब रस्सी को जान लिया, चूंकि रस्सी को जान लिया तो अब सांप का डर अपने आप से चला जाएगा। अब बारंबार हम जब रस्सी को देखेंगे तो उसे पकड़ भी लेंगे। इसी तरह अगर जीव को अपने स्वरूप की स्फूर्ति हो जाए, हम्म, अपने स्वरूप की, क्या है हमारा स्वरूप? श्रीमन महाप्रभु ने कहा जीवेर स्वरूप है कृष्णेर नित्यदास। अगर अपने स्वरूप की स्फूर्ति हो जाए तो देह अभिनिवेश आदि जो भ्रम है वो दूर हो जाएंगे और समस्त भय से छुटकारा मिल जाएगा। तो इसीलिए ये बात कही गई है कि शास्त्र का अनुशीलन जरूरी है, क्योंकि वही बताते हैं कि आत्म वस्तु और अनात्म वस्तु में क्या अंतर है। और जो ऐसे शास्त्रों को अच्छी तरह से जानते हैं, ऐसे महत व्यक्ति अगर हमारे जीवन में आ जाएं तो हमारा जीवन सफल है। और यही बात बता रहे हैं ऋषभदेव जी, याद रखिए।